हाइ कैसे हूँ आप लोग आयोगोब सब ठीक होंगे तो Чलो आज एक करुश्य का फरोग बनाते हैं दो साल की बेबी के लिए तो किस तरह के से बनाए मैंने यह यहां तक बना रखा है तो मैं बताती हूं कि किस तरह के से बनाए तो इसमें मैंने डाले हैं 68 चेंड डाली हैं मैंने इसमें 68 के बाद मैंने यह डिजेन बनाया इस तरीके का और एक साइड मैंने दो बटन के लिए खुला छोड़ दिया तो कैसे बनाया तो यहां पर मैं थोड़ा सा शुरू करके दिखाते हूं आपको तो यहां पर मैंने थोड़ी सी चेन डाल रखे हैं तो एक लाइन त इस तरीके से पहले चेन डाल लेंगे जितने आपको चाहिए तो मैं दो साल की बच्ची का बना रहे हूं तो 68 चेन डाली है मैंने तो इसमें मैंने थोड़े से आपको दिखाने के लिए ऐसी डाल दिया इसमें गिनी नी चेन है अब सबसे पहले हम क्या करेंगे किनारे में हैं तीन डबल क्रोशे ले लेंगे उसके बाद हमें यहां पर बॉर्डर बनाना है तो बॉर्डर के लिए हमने तीन फंदे रख लो चाह चार फंदे रख लो उसके बाद हमने क्या करना है सबसे पहले हमने एक फंदा उठा के इस तरीके से बना लूँ फिर जो अगला डबल कुरोशे है मेरा उसके उपर मैं दो डबल कुरोशे बनाऊंगी फिर इसको मैं आगे जे फंदा उठा के बनाऊंगी ये मेरे सीधी साइड को आएगा फिर इसमें मैं दो डबल कुरोशे बनाऊंगी फिर इसको फंदा उठा के बनाऊंगी फिर डबल कुरोशे बनाऊंगी इस तरीके से जैसे इसमें बने हुया यह यहां से दिखाते हूं कि जब यह पहली लाइन बनाई मैंने तो यहां से मेरी शुरू हुई है तो यहां पर मैंने चार फंदे रखें चार डबल कुरुश्या फिर मैंने एक उठाने वाले फंदा फिर मैंने दो बनाएं फिर एक लिए है हमने पहले एक डबल क्रोशे बनाया है जब हमने बॉर्डर बना लिया उठाने वाला फंदा बना लिया तो फिर हमने एक चेन लिया है तो ऐसे करके मैं फिर पहली बार में मैंने कोई चेन नहीं लिया है दूसरी बार में चेन लिया है फिर तीन चार चार बारी बनाय तो पांच बारी हो जाएगा फिर एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच बारी मैंने एक चेन लेके दो डबल करोशे बनाया, उठाने वाला फंदा तो बनाना है, उसके बाद फिर मैंने दो डबल करोशे के बाद एक चेन लिए, फिर दो डबल करोशे बनाया, तो इस तर पर चलो कोई बात नहीं, तो यहाँ पे मैंने, इसको फिर मैंने थ्ञड़ा ज़्यादा बढ़ा दिया, तो तीन डबल करोश एक चेन, तो ऐसे मैं 3 डबल करोश एक चेन इसको बनाते ले गई हूं, तो यह मेरी टोटल, तो यहाँ से हो गई हैं, जैसे मैंने शुरू क रहा ह तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, मैंने तेरा लाइन का बनाया, अब उसके बाद मेरे यहाँ पे मेरे, जब मेरे यहाँ पे बन गया था, तो आप नीचे तक भी इसको बना सकते हो, तो मैंने यही से यह उपर नीचे जोड़के, एक फल इसमें बना दी थी मैंने, तो यह मेरे टोटल तीस जगह पे आये हैं, यह फूल जो बने हैं, मेरे तीस जगह पे आये हैं, तो तीस हैं मेरे यहाँ पे यह फूल बने वे, यह जो मैंने वो डाल रखें, केबल डाल रखें, तो इसको उपर नीचे चड़ा के यह काज बटन के लिए बना दिया अब यही से मेरा शुरू होता है तो यहां पे मैंने तो इस तरीके से मैंने दो दो चार दो छे और इसका आधा हिस्सा इधर आएगा आधा हिस्सा नीचे चोली यह चोली के लिए आजागा यह बाजू के लिए छोड़ दिया मैंने पिन लगा लिए और से मीसी तरके से तो यहां पर एक, दो, तीन, चौथे में डाला है तो यहां पर मैंने इस तरके से लगा लिये अब मैं आगे बनाने जा रही हूं कि किस तरके से बनाओंगी तो अभी मैं एक लाइन फिर तीन डबल करोशे वाला ही बनाओंगी और उसके बाद मैं 4 डबल करोशे वाला बनाऊंगी फिर मैं आगे दिखाऊंगी तो अभी तो मैंने इस तरीके से बनाया ये एक फंदा मैंने इसके उपर उठा लिया, दो मैंने चेन में बनाई अब मैंने ये डबल करोशा यह जो बनाना है यह उठा लिया अब मैंने क्या करना है पहले मैं यहाँ पर एक फंदा ले लूँगी फिर इसके अंदर मैं दो डबल करोशा बनाऊंगी दो डबल करोशा फिर एक चेन बनाऊंगी फिर दो डबल करोशा फिर इसके किनारे में बनाऊंगी तो य देक बारी मैं, एक लाइन में इसी तरीके से बना के ले जाओंगी," और अगली लाइन में फिर चार डवल कुरूषय बनाओंगी," तो यहँ गो यह के हो गया दो और तीन फिर एक चेन ले लूँगी चेन चाहे लो भी नहीं कोई बात नहीं अगली सलाई में आई जाएगी चेन और इसके अंदर फिर मैं दो डबल कुरोशे बनाऊंगी यह पिन को इदर रख दिया कर दिया मैंने पिन हटा दूँगी फिर मैंने दो डबल कुरोशे बना दिया और एक इसके उपर उठा लिया तो यह मेरा मुड़े की साइड को हो गया यह बाजू के लिए हो गया अब यहां से मैं मारकर हटा दूँगी तो इस तरीके से मैं फिर यहां पर एक चेन लेके एक चेन लेके इधर को यहां पर मैंने तीन ले लिया तीन डबल कुरोशे ले ली चेन नहीं लेनी मुझे यहां पर और इसको मैंने उठाने वाला फंदा जो है डबल कुरोशे वो ले लिया क्योंकि आदा हिस्सा मेरा इधर छोटना आदा इधर तो मेरा यहां पर एक फू बनेगा क्योंकि उसको मैंने बड़ा नहीं बनाना है और बाकी जितने भी हैं मेरे पास तो मैंने चार चार इदर छोड़े हैं और 14 मेरे दोनों तरफ साथ साथ मेरे चोली के लिए हो गए नीचे चोली तो मेरी पूरी हो गई चोली नीचे घेर के लिए हो गए तो इस तरीके तीन समझ लो, तीन-तीन मैंने ये छोड़े और आधा ही आ गया, मेरा आधा ही आ गया, तो दो साल का बच्चा है, तो घेर थोड़ा सा अच्छा चाहिए, तो चोली तो ये मेरे हो जाएगी, और बाजू मैं फिर बाजू अला बनाऊंगी, तो आगे बताऊंगी, तो अभी मै पहले इसको बना लेती हूँ, फिर मैंने बता दिया, अगली लाइन में मैं, एक इसमें, एक इसमें, और दो इसके अंदर उठाऊंगी, तो चार डबल करोशे हो जाएंगी, फिर एक चेन होगी, फिर दो डबल करोशे इदर, एक इसमें, एक इसमें उठा लूँगी, एक यहां तक बना चुके हूं, यह मैंने पूरा बना लिया, मैंने यहां दिखाया था आपको कि किस तरके से बना रहे हूं, उसके बाद मैंने इतना बना लिया, तो यह मेरे दो साल की बेबी का अराम से आ जाएगा, और फिर मेरे पा मोती पड़े थे थे, थोड़ा सा मैंने पत काट कर दूंग2 एक मैंने डोरी भीढ़ दिया इसमें एक बाजु ही तैयार कर लिया है आप मैं दूसरा बाजु बताने चाहई है कि किस तरह के से आ। बाजू उठाना है तो एक तो मेरा बाजू तयार हो चुका है यह अब मैं इधर का बाजू बताऊंगी अब इसमें मैंने कितनी लाइन बनाई है तो आप अपने बच्चे के हिसाब से बनाना तो मैं इसमें बता देते हूं कि कितनी लाइन बनी है मेरी तो यहां नीचे यहां से मैंने जहां से अलग-अलग हिस्सा करा तो यहां से मेरी 24 लाइन है और उसके उपर मेरी 13 लाइन है तो आप बच्चे के हिसाब से बनाना आप छोटे एक साल के बच्चे का बना रहे हो तो आप इतना बड़ा तो बहुत बड़ा हो जागा फ्रोग तो आप थोड़ा कम कर ल है अब यहां पर तो मेरे फंदा बढ़ता गया तो इस तरbeeld के से मैंने फंदे वड़ाते से तो बर यहां मैंने पढ़ा था फिर माने दीरे बढ़ाती गई फिर तीन करे चार दो करे चार करे फिर शे करे इसी तरीके से यहां से लाइन के बढ़ता raised te नहीं तो अगर हम उपर से ही हर सलाई पर फंदा बढ़ा देंगे तो बहुत बढ़ा गेर हो जाएगा तो इस तरह के से जैसे एक दो तीन चार पांथ छे छे लाइन तक मैंने चार डबल कुरोशा होला बनाया फिर इसी तरह के से आगे आगे बढ़ाते जाना है और लाश्ट नहीं था अपने हसाब से लेनी है बच्चे के लिए कि कैसे यह soft हूं है तो अभी दो सालगा बच्चा है तो आराम से स्वर्टर उस पर यह फ्रोक बिल्कुल फिट आएगा मोर्य के पास बिन, तो आप भी इस तरह के से मूटासक लिए, और बनाओं लेकिन आप जितना मैं जया पर धागा बाँद लिया अब यां पर मैं पहले 3 चेन बना लिए सोऀ सके बाद में अ कैंद धागा बाला भूक्रशए यह उसके अंदर फिर मैं सब्सक्राद एन मौन UX यहां पे मैंने छोड़ना है गटाना है यह घट गया मेरा और इस तरीके के मैंने एक double कुरुशा बना लिया है उठाने वाला फंद बैक्टियम में मैंने तीन डबल कुरुशा, एक चेन, फिर तीन डबल कुरुशा, इसी तरीके से बनाने है, इससे ज़्यादा नहीं करने है, मुझे फंदेश में ना मुझे कम करने है, तीन डबल कुरुशा, एक चेन, फिर तीन डबल कुरुशा, तो इसको मैं पूरे राउंड में बना के यहां तक लाओंगी फिर मैं दिखाती हूं आगे कैसे बनाना है तो कि मुझे यह बाजू है तो बाजू में मुझे कहीं पर फंदा ज्यादा नहीं घटाने बस मुझे एक फूल आदा फूले घट गया तो यहां से मैंने फंदा उठाया था और यहां पर भी मैं इसी तरीके से यह पर मिरे कोई यह उठाने वाला फंदे के बाद मैं सीधा यहां पर ले लूँगे उठाने वाला फंदा बना लिया एक दो तीन डबल करोशा एक चेन फिर इसी जाली में मुझे इसी छेद में तीन डबल करोशा बनाना है क्योंकि बाजू है तो मुझे इसी तरीके से तीन डबल करोशा तीन डबल करोशा छे डबल करोशा कहीं बनाना है तो न मुझे इसमें ज्यादा फंदे बढ़ाने न मुझे बस एक बारी यहीं पर मैं आधा फूल घटा रहे हूं और आधा इधर से घट जाएगा मेरा बस उतना ही घटाऊंगी और बाकी मैं इतना लूज तो चाहिए बच्चे को कि बहुत सारे कपड़ों के ऊपर पैंता है बच्चा करोशय का बना हुआ तो इसी तरह के से पहले मैं राउंड बना लेती हूँ फिर आगे दिखाऊंगी तो मैं यहां लाश्ट में आ गई हूँ यह बना लिया अब मुझे यह चोड़ना है तो मुझे यहां पर सिल्ली फिष्टिज कर देना है इस तरह के सिल्ली फिष्टिज कर दिया मैंने फिर इस इसको चेन को मिला के तीन डबल करोश्या हो गए, फिर एक चेन, फिर तीन डबल करोश्या, बस इसी तरह मुझे राउंड में बनाते हुए ले जाना है ये सारा, अब मैं इसको पहले बाजू को पूरा कर लेते हुए इसी तरह के बना के, फिर मैं इसमें एक हेरवर्ण बनाऊंगी, फिर वो भी बता दूँगी कि किस तरह के से मैं हेरवर्ण बना रहे हुए, अब बड़ा हो गया बच्चा, दो साल का है तो इसमें सूज नहीं बनाऊंगी क्योंकि बच्चा फिर पहनता नहीं है, जब बड़ा हो जाता तो सूज उतार के फेक देता है, तो इसमें सूज नहीं बनाऊंगी, तो इसमें मैं हेरवर्ण और ये फ्रोकी बनाऊंगी बस, तो मैं इसमें hairband बनाऊंगी तो वो भी वीडियो आपको डाल दूँगी कि किस तरह के से मैंने hairband बनाया तो इसी तरह के से मैं पहले इसको बना लेती हूँ I hope आप लोगों को पसंद आएगा तो यह गोलाई में बन जाएगा बाजो तो इसके कोई सिलाई नहीं होगी यह एकदम round में बन जाएगा और यहाँ पर मैंने दो बटन लगा रखें यह पीछे यह मैंने खुला चोड़ा था यहाँ तक तो दो बटन बना दिये मैंने इसमें लगा दिये मैंने तो मेरा फ्रोग तियार हो गया पूरी फिनिशिंग हो चुकिया है फ्रोग की सिरफ अब हेरवेंड बनाना रह गया तो हेरवेंड बना रही हूँ तो वह भी दिखा दूँगी तो इस तरह के से यह तियार हो गया तो यहां से यह हेरवेंड शुरू कर दिया मैंने बनाना तीन डेबल करोशा वाला बनाया तो अभी और रहता है मेरा बनाना तो पहले मैं इसको बना लेती हूँ फिर बता रही हूँ मैं अभी यहां पर कि किस तरह किसे बनाना देखो शिर्फ मैंने यहां पर देखो एक दो तीन बारी बनाया किनारे में मेरे एक एक है अगली बार मेरे किनारे में बन जाएंगे दो बीच में बन जाएंगे तो एक बारी में तीन जग़ा पे डबल कुरूशय बनेगा, तीन डबल कुरूशय अब यहां में किनार एक बारी में चार बनेंगे, तो देखो अब की बार मेरे, लाश्ट में मैंने एक ले लिया, किनारे से, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाके, दो डबल कुरूशय इसमें बनाऊंगे, एक, दो डबल कुरूशय बना ले, चैन कोई नी लेनी बीच में, एक, दो, तीन, तीन डबल करोशे बना लिया, फिर इस वाले घर में भी बनाऊंगी, तीन डबल करोशे, तीन डबल करोशे बना लिया, अब लाश्ण में जो मेरी चेन, यह यहां पर मैंने चेन ली थी, इसके अंदर में तीन डबल करोशे बनाऊंगी, एक, दो, लाश्ण में जो तीन चेन बनाई थी इसके बीच में से निकाल के इस तरह के तीन डबल कुरुशय तो एक लाइन में एक बारी में 4 जगापए बनता डबल कुरुशय और एक बारी में 3 बनता किनारों में अभी जैसे देखो 1-2-3 चेन ले लिए अभी यहां पर हमारे अब की बार की हमारे तिन जगह पे तीन डबल कुरोशा बनेंगे। इसमें मैं किनारे में जो इन एक चेन बनाई इसमें मैं इस तरीके से एक चेन बना लूँगे, एक डबल कुरुशे बना लूँगे, फिर एक, दो, तीन, अब की बार मेरे चार बनेंगे, तो अब की बार कैसे चार बनेंगे देखो, एक तो पहले से तीन चेन वाला है, दो हो गया, तीन हो गया, फिर इसमें बनेगा, फिर इसमें ब तो इसमें मैंने डालें शुरू में चैन 16 थे आप 13 हाकर नकार 9ग नवारी हैं Зап Mensch ढूłby देखेसिंधयी कि इस तरहेद दाले हैंक किनारे में मैंने पहले एक डारी हाँ इसके बाद मैंने एक छोड़ के भी किनारे में मैंने एक डबल क्रोशे बनाया इस तरह के से यह बड़ा सा फूल बनाके किसी और दूसरे कलर का तो इसके उपर लगा दूगी आई हो आपको पसंद आएगा सटर मेरा पूरा हो गया पूरा फ्रोक हो गया तो इस तरह के से यहां पर काज बनाने की जुरूद तो पड़ेगी नहीं क्रोशे में ही जो मैंने क्रोशे का बनाया उसी में यह बटन आ जाएंगे इस तरह के से इसमें यह फुन्ने बना ले यह क्रोशे से बना के पर फिर दागया अंदर से बांध रखा था पहले फिर इसकी कटिंग कर ले तो यह तो मेरा फ्रोक त्यार हो चुका है अब इसमें मैं हेरबंड बताती हूँ तो यह मोती लगा रखे हैं तो आपके पास वे ऐसे बीट से पड़े हैं तो आप भी लगा सकते हो तो यह मैंने हेरबंड बताया था कि किस तरह किसे बनाना है और इसके भी सेंटर में मैंने एक फूल बना के और इसको थोड़ा सा अ इदर उदर तो इस तरीके से रबड को भी बांद लिया पीछे तो एक और बनाया मैंने ग्रीन में तो इसमें भी मैंने फूल बना लिया यह मेरी फैदर की उन पड़ी थी और इसमें मैंने एक एक पतियां भी बना रखे हैं इसी कलर की पति बना ली और यह भी मैंने पहले च जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर करना, थेंक यू